यह प्रस्ट में संख्या 121 से 125 यह मसीन इंपुट का प्रस्टा है और इंपुट इसमें देख रहे हैं हम क्या क्या दिया है वर्ग 69 यूथ 85 नॉट 57 इस तरीके से एक इंपुट दिया हुए और पहला चरण दूसरे चरण साथ चरण दिये हुए और सात्मा चरण इसका अंत इंपुट में लिख लेए इंपुट क्या है और इंपुट है जीरॉक्स ज इरो इकस जीरॉक्स 96 इंटीश औसकर जीरॉक्स 96 ओसकर 79 वाल्वो 79 Volvo 65 Pop 65 Pop 19 Lan 19 Lan 27 Ego 27 Ego 33 ये दिया हुए ठीक है और इसमें चर्ण किसी साथ से चल रहा है इन्पुट में दियेगा इन्पुट में कैसे चल रहा है कि सबसे लोबेस्ट जो लेटर है वो इधर आ जा रहा है 19 सबसे चोटा है अंकों में सबसे चोटा क्या है 19 वो इधर आ जा रहा है और सबसे highest जो सब्द है इधर आ जा रहा है मतलब प्रारम्ब हो जा रहा है सबसे lowest लेटर से और अंत हो जा रहा है सबसे highest लेटर ठीक है इस तरीके से चल रहा है इसी तरीके से इसको भी इसी तरीके से हम इसको भी एरेंज कर लें हैं, तो कैसे हो जाएगा ये, तो इस तरीके से जी रॉक्स 96 और जुदे दिया हुआ है तो पहला चरण step 1, step 2 step लिखते हैं, पहला step क्या होगा इसका, सबसे छोटा जो अक्षर है 19 वो इधर आ जाएगा बाकि सारी चीजें वैसे की वैसे रहेंगी 19 सबसे पहला लेटर है ये इधर आ जाएगा और Gerox सबसे बड़ा है वो सबसे लास्ट में आ जाएगा बाकि चीजें वैसे की वैसे लिख देनी है हैं तो कितना हो गया बाकी क्या बचा 96 ऑसकर 79 वालवो वालवो 65 पॉप वालवो है इस तरीके से हो गया है दूसरा दूसरा चरण क्या होगा दूसरा चरण में फिर से एक 19 तो होई गया था 19 के बाद अब क्या बचा 19 के बाद 27 आप देख रहे हैं 19 के बाद दिया है बिक्रम से 27 आ जाएगा 27 और 19 के बाद 27 हो गया और उधर जी रॉक्स की तरफ कौन आ जाएगा जी रॉक्स की तरफ हो जाएगा बॉल्भो ये था जी रॉक्सिदर जेड़ की आर ओ एख सा वाल्वो इसके पहले आ जाएगा था अब बाकी चीजों को फिर से वैसे ही सेट कर लेते हैं बाकी चीजों को फिर से वैसे ही सेट कर लें तो कितना हो जाएगा 96 ऑसकर 79 गॉल वो उधर जा चुका है 65 पॉप 19 तो है नहीं 19 यहां पर नहीं था पहले उधर जा चुका था ना लायन 27 उधर जा ही चुका है इगो 33 ठीक तीसरा चरण साथ चरण होंगे पूरे तीसरा चरण इसका क्या होगा 19 27 33 भी आ जाएगा इदर उठके 33 फिर बाकी सारा कुछ होई 96 और इधर क्या हो जाएगा इधर हो जाएगा जी रॉक्स और वाल्वो के साथ साथ जी रॉक्स और वाल्वो के साथ साथ पॉप आ जाएगा इधर आगे तो पॉप और 96 को चुछ पॉप और 33 को छोड़ दीजे बाकी सारा कुछ वैसे लिख देते हैं तो बाकी सारा कुछ ऐसे लिख देंगे तो क्या होगा ओसकर ओसकर 79, 65 तो उधर गया नहीं है, 65, 65, पॉप उधर चला गया है, तो लैन, लैन, इगो, लैन, इगो 33 भी उधर चला गया है, तो लैन, इगो तक, ठीक, तीसरा हो गया, चौथा, चौथा इस्टप इसका क्या होगा, 33 तक हो चुका है, एक और इधर आजाएगा, और एक और उधर चला जाएगा, लब इधर आपको ले जाना है, अंकों में शुरुआत करनी है, बढ़ते हुए क्रम में, और सब्दों में शुरुआत करनी है, उधर से, दाएं साइट से घरते हुए क्रम में, तो ये दिया इधर का देख लें, इधर का क्या होगा जिरॉक्स था ही, जिरॉक्स तो था ही, बॉल्बो था ही, पॉप था ही, इसके अलावा और क्या जाएगा, जिरॉक्स बॉल्बो पॉप था, और आ जाएगा जिरॉक्स बॉल्बो पॉप आसकर, आसकर आ जाएगा, O-S-C-A-R, Oscar, Oscar आ जाएगा, ठीक है, बाकी चीज़ों को इससे लिख लेते हैं, 79 के बाद क्या होगा, Lan, Ego, Lan, Ego, यह हो गया, यह हो गया, यह हो गया, चौथा चरण, पांचमा चरण, सारे चरण यहाँ पे देख लें, पांचमा चरण, पांचमा चरण क्या कह रहा है, 19, 27, 33, 19, 27, पूरा बाई से ही लिख लें, 33, 65, 65, अब 79 आ गया, जाएगा, 79, 96, 79, 96 हो गया, फिर हो गया, Ego, Lan, Ego, Lan, Oscar, Oscar, Pop, और जीरोक्स, यह हो गया, पांचमा चरण, छटे चरण में हम यहाँ पे क्या देखते थे, छटे चरण में हम उसमें देखें, तो हो क्या रहा था, छटे चरण में, छटे चरण में हो यह रहा था, कि जुड़ जा रहे थे, सारे अंक आपस में जुड़ जा रहे थे, छट जाचरन क्या होगा इसका? सारी आंग जुड़ जा रहे थे तो, 9 और 1 10, 10 का क्या होगा? 10 का 1 हो गया, 7, 2, 9 हो गया, 7, 2, 9 हो गया, 3 और 3 6 हो गया, 3 और 3 6 हो गया, और 6, 5, 11, 11, 1 हो एक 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 जुड़ेगा, 2, 9, 7, 16, 16, 1 और 6 मतलब 7, और नौचे पंद्रा नौचे पंद्रा का मतलब क्या हो गया पांच और एक छै पांच और एक छै ये प्रस्म संग ये पांच और एक छै फिर वही इगो इगो, लैन आसकर पॉप, वॉल्वो और जी रॉक्स जी रॉक्स छटा चरण हो गया सात्वा चरण सात्वा चरण सात्वा चरण में अब ये जो चीजें आ गई है इसमें ऐसा क्या दिखे रहा है सात्वा चरण सात्वा चरण इसको जो है सात्वा चरण में यहां पे हम देखें पहले जो दिया गया input था उसमें क्या किया गया था पहले लेटर को बाद में जो चरण था उसमें पहले लेटर को क्या किया गया था कि इस्थानिय मान रख दिया गया था पहले हर पहले लेटर का इस्थानिय मान रख दिया गया था तो साथ में चरण में क्या हो जाएगा लाइन की जगह, लाइन का मान क्या होता है, बारा, बारा का मतलब क्या हो गया, दो और एक, तीन, थ्री ए एन, लाइन, आसकर का मान होता है, वो का मतलब होता है, पंदरा, पंदरा का मतलब एक और पांच, छे, एस, सी, ए, आर, ये, ठीक है, और पॉप, पॉप होता है, पी ह होता है वाइस का मतलब कितना हो गया चार दो और दो चार ओ यह हो गया आपका साथवा चरण और आठवा और अंतिम चरण आठवा और अंतिम इस्टप जो है इसको अच्छे से लिख लेते हैं अलग से आठवा और अंतिम चरण क्या होगा एक नौ छै दो साथ छै यह तो यहां तक हो गया अंक सारे लिख देगे 1-9-6-2-7-6 1-9-7-6-2-7-6 हो गया अब क्या है इगो इगो में पांच है जी है ओ है ए का मान कितना था पांच लिख दिया गया है जी का मान कितना है जी का मान होता है साथ तो साथ पांच बारा हो गया और ओ का मान होता है पंदरा 12 15 कितना हो गया 27 27 को क्या लिख देंगे हम 2 और 7 जोड़के 9 इस तरीके से सब को जोड़के लिखना है 27 को 2 और 7 जोड़के क्या लिख देंगे 9 फिर क्या है 3 A N 3 का तो 3 लिखाई हुआ है A का मान है 1 और N का मान है 14 14 और 1 15 15 13 18 18 में 1 और 8 को जोड़ेंगे कितना हैगा 9 फिर क्या है 6 S C A R 6 S C A R S का मतलब कितना हो गया 19 19 और 3 C 22 22 और 1 A 1 22 और 1 23 23 और 18 23 को भी जोड़ लें 23 को कितना हो गया 3 2 5 5 और 18 3 2 5 और 18 18 5 फिर से 23 फिर से 23 तो कितना हो गया 3 2 5 3 2 5 और 6 5 11 6 5 11 11 का मतलब क्या हो गया एक और एक इस तरीके से उसकर का 2 आ गया और 7 O P 7 O P का भी इस तरीके से 2 आ जाएगा जोड़ लेजेगा और 4 O L B O का हो जाएगा 5 और जीराक्स का हो जाएगा 5 यह हो गया फाइनल स्टेप हो गई अब प्रस्न भी आपते हैं इस तरीके से पूरा इतना बड़ा चरण कौन सा होगा तो तीसरा चरण दिया है इसमें तीसरा चरण यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या दिया हुआ है 1927,336 किसी में है 1927,336 किसी में नहीं अर्थात इन में से कुई नहीं तो 121 का उत्तर क्या हो गया इन में से कुई नहीं अब 122 प्रस्टन देख लेते हैं इसी में प्रस्टन संख्या 122,122 में पूछ रहा कि उपरुक तिन पुट को पूरा करने में कितने चरणों की आवसकता होगी पूरा तो हली कर लिया वाई, कितने चरण चाहिए 8 चरण, कोई भी बता देगा देखके कि कितने चरण चाहि यह है option B में, तो option B is the right answer, प्रस्टन संख्या 123, प्रस्टन संख्या 123 पूछ रहा है कि चरण 4 में बाएं छोर से पॉप का इस्थान क्या होगा, अच्छा, चरण 4 में यह है चौथा चरण, तो चरण 4 में बाएं छोर से पॉप का इस्थान निकलना है, तो गिल लिजे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ, आठ, नौ, दस कौन सा इस्थान आया? दसवां एक सो तेईस का दसवां अर्थात, दसवां इस्थान तेंथ, तेंथ प्लेस और यह दिया है option A में तो option A is the right 124 प्रस्ट 124 प्रस्ट में पूछ रहा है कि इन लिखित में से उपरोक्त input का आखरी चलान कौन सा होगा? आखरी चलान क्या दिया है? 1,9,6,2,7,6, 9,9,2,2,5 1,9,6,2,7,6, 9,2,2,5 किसी में है नहीं 7,2,1,9 6, 2,7 2,7 तक तो है 2,6,2,7 के बाद 6,9,6,9, 9,2,2,5 यह किसी में नहीं है किसी में नहीं देख लिया गया तो इसमें क्या होगा? E option उपरोक्त में से कोई नहीं इन में से कोई नहीं 124 का E 125 प्रस्न की निमलिखित में से उपरोक्त input का पांचमा चरण कौन सा होगा? पांचमा चरण है क्या पहले ये तो देख लें पांचमा चरण दिया हुआ है 19273365 19273365 797996 इगो, लान, आसकर, आसकर, पॉप, बॉल, बॉजी रॉक्स ये दिया हुआ है, same to same दिया हुआ है D में ये same to same जब आप उपर प्रस्म देखेंगे तो ये same to same दिया हुआ है D में तो option D में जो है, option D is the right answer